अभी का जो टॉपिक है ना, ये टॉपिक को हम लोग कहते हैं लिस्ट। लिस्ट का मतलब क्या होता है कि हम लोग यहाँ पे कलेक्शन डाल सकते हैं और कलेक्शन को चेंज भी कर सकते हैं, वही जिस लिस्ट के अंदर हम लोग ने एलिमेंट्स को डाले हुए हैं। लिस्ट बनाने के लिए हम लोग को स्क्वायर ब्रैकेट्स की ज़रूरत पड़ती है। ओके, और लिस्ट ये म्यूटेबल टाइप में आता है। म्यूटेबल का मतलब क्या होता है, मैं कभी भी इसके अंदर चेंजेस कर सकता हूँ। Okay, so for an example अभी हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे हम लोग ने एक लिस्ट बनाया है। क्या वो लिस्ट ज़रा देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक स्ट्रिंग डाला है, नंबर डाला है, स्ट्रिंग डाला है और यहाँ पे मैंने एक फ्लोट डाला है। तो लिस्ट के अंदर आप लोग कोई भी टाइप का डेटा टाइप डाल सकते हो। ओके, तो यहाँ पे आप लोगों ने क्या किया, सेम वे में लिस्ट तो बनाया लेकिन लिस्ट को एक वेरिएबल असाइन कर दिया। ओके, तो यहाँ पे मैंने वेरिएबल को रिट्राइव किया तो लिस्ट मिल गया। लिस्ट के अंदर हम लोग लिस्ट भी डाल सकते हैं। ओके, तो हम लोगों ने यहाँ पे लिस्ट को ऐड किया लिस्ट के अंदर एंड then हम लोगों ने क्या किया, उसको रिट्राइव कर दिया। लिस्ट को हम लोग कॉन्कैट भी कर सकते हैं, दो लिस्ट को हम लोग प्लस ऑपरेटर के थ्रू कॉन्कैट कर सकते हैं। रिट्राइव करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, कोई भी लिस्ट है उसका इंडेक्स, अभी यहाँ पे वार वन का इंडेक्स, वार वन का इंडेक्स क्या मिला मुझे, सैम। ये क्या है, टू, ये क्या है, ये जीरोथ इंडेक्स है, ये फर्स्ट इंडेक्स है, ये सेकंड इंडेक्स है, ये थर्ड इंडेक्स है। ओके, तो आप लोगों ने क्या निकाला, जीरो, जीरोथ इंडेक्स मतलब ये वाला इंडेक्स। अब वैसे ही आप लोगों ने वार टू का सेकंड इंडेक्स निकाला, मतलब ये जीरो वन टू, तो टू में क्या मिला मुझे, लिस्ट मिला। ओके, सो इसको ही थोड़ा प्रैक्टिकली भी देखना पड़ेगा, तो चलो एक बार देख लेते हैं। सो लिस्ट बनाने का है, नो प्रॉब्लम, एक वेरिएबल लो, L I is equals to and then start your list. यहाँ पे लिखता हूँ ए, यहाँ पे लिखता हूँ बी, यहाँ पे लिखता हूँ C. Okay, enter, that's it. L I को अभी लिख दो तो आपने रिट्राइव भी कर लिया। अभी मैं क्या करता हूँ, एल आई का सेकंड इंडेक्स निकालता हूँ, तो क्या मिला, सी। ओके, अब और एक लिस्ट बनाते हैं, एल आई वन, उसको बोलता हूँ X, then two and then nine. अब L I plus L I one enter कर दूंगा तो वो दोनों कॉन्कैट हो जाएंगे। ओके, तो एल आई वन और एल आई टू को अगर मैंने कॉन्कैट कर दिया तो इसको मैं एक वेरिएबल में स्टोर कर देता हूँ एल आई टू। अब एल आई टू का अगर मैं बोलता हूँ मुझे सेकंड इंडेक्स चाहिए तो I can do it, done with it. अभी क्या करता हूँ मैं, एल आई मेरे पास है, उस एल आई के अंदर मैं एक और चीज़ भी डालना चाहता हूँ, तो आगे का चीज़ है वो छोड़ दो। अभी एक काम कर देते हैं, एल आई थ्री बना लेते हैं। अब लिस्ट के अंदर लिस्ट डालते हैं, ए लिखा, बी लिखा और यहाँ पे सी नहीं लिख रहा हूँ, यहाँ पे हम लोग लिख रहे हैं लिस्ट, और लिस्ट के अंदर लिख रहा हूँ सी, और लिस्ट के अंदर लिख रहा हूँ डी। सो अब एल आई थ्री को प्रिंट कर लो। अब एल आई थ्री का अगर मैं zero one and two index, second index print करने को देखता हूँ तो क्या मिला, लिस्ट। श्योर। अब इसके अंदर से भी सी रिट्राइव करने का रहेगा तो नो प्रॉब्लम, ये तो लिस्ट रिट्राइव हो गया। अभी लिस्ट के अंदर का जीरोथ इंडेक्स तो सी रिट्राइव हो गया। Okay, this is the way we are going to work with list. अभी इसको कहते हैं एम्प्टी लिस्ट। क्या कहते हैं, एम्प्टी। अब sorry, L I is equals to empty list हो गया, सिंपल है।